स्टार्ट। अब कोरोना विषाणु का चक्र तोड़ने को लेकर उम्मीद बलवती हो गई है। ब्रिटेन दुनिया का पहला ऐसा देश बन गया है जिसने अपने यहाँ कोरोना के टीके को अंतिम मंजूरी दी है। वहाँ की दवा एवं स्वास्थ्य उत्पादक नियामक एजेंसी ने दवा कंपनी फाइजर द्वारा तैयार टीके को पचानवे फीसद तक सुरक्षित और प्रभावकारी करार दिया है। अब वहाँ यह टीका आम लोगों के उपयोग के लिए बाजार में उपलब्ध हो सकेगा। विराम। पिछले दिनों सीरो और ऑक्सफोर्ड के टीके को लेकर जिस तरह विवाद खड़ा हो गया था, उससे लग रहा था कि कोरोना टीकों के परीक्षण में बड़ा अवरोध उत्पन्न हो गया है। सीरो के टीके का एक प्रतिनिधि पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ा था, उसका उसके दिमाग पर बुरा असर दिखाई देने लगा था, जिसके चलते उसने कंपनी पर भारी भरपाई का दावा ठोक दिया था। विराम। उसके बचाव में भारतीय स्वास्थ्य विभाग को भी उतरना पड़ा। फाइजर के टीके को मंजूरी मिलने से निस्संदेह दूसरे टीकों के परीक्षण को कुछ बल मिलेगा। वह टीका दूसरे देशों के बाजारों में भी उतारा जा सकेगा। पैरा। यों कोविड नाइन्टीन जैसे विषाणु को रोकने वाले टीकों का परीक्षण काफ़ी जटिल होता है। इसका हर चरण जोखिम भरा होता है। जिन लोगों पर ऐसे टीकों का परीक्षण किया जाता है, उनके जान को भी खतरा रहता है। कई बार परीक्षण में इस्तेमाल टीके के प्रतिकूल असर के चलते प्रतिनिधि में आजीवन स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां बनी रह सकती हैं। इसलिए बहुत सारे विशेषज्ञ दवाओं के मनुष्य पर परीक्षण का विरोध करते रहे हैं। मगर दिक्कत यह है कि बिना मनुष्य पर परीक्षण के दवा के बारे में अंतिम रूप से कोई निर्णय नहीं लिया जा सकता। विराम। इसी क्रम में सीरो के टीके का बुरा प्रभाव नजर आया था। भारत के स्वास्थ्य विभाग का दावा है कि यहाँ भी जल्द ही कोरोना का टीका बाजार में आ जाएगा। विराम। सीरो के टीके में पाई गई खामियों को जल्दी दूर कर लिया जाएगा। पैरा।
हमारे यहाँ कोविड नाइन्टीन का टीका जल्दी से जल्दी बाजार में आना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इस विषाणु के चक्र को तोड़ने के लिए आजमाए जा चुके अब तक के सारे उपाय विफल साबित हुए हैं। जब से बंदी खुली है, लोग मनमाने तरीके से बाहर निकलने लगे हैं। उन्हें नाक मुंह ढकने जैसे एहतियाती उपायों पर अमल न करने के लिए भी दंडित करना पड़ रहा है। कई राज्यों में दोबारा आंशिक बंदी लगानी पड़ी है। दूरदराज के गांवों और कस्बों में इस लापरवाही से अधिक खतरा बढ़ गया है। स्वास्थ्य विभाग की चिंता है कि किस तरह इसके संक्रमण का चक्र तोड़ा जाए। विराम। फिलहाल शुरुआती चरण में सबको टीका उपलब्ध कराना सरकारों के सामने बड़ी चुनौती होगी, मगर जितने भी लोग तक इसकी पहुंच संभव हो पाएगी उतने से ही इस पर काफ़ी हद तक लगाम लगाई जा सकेगी। हालांकि टीके के बाजार में आने के बाद भी हाथ धोने, उचित दूरी बनाए रखने, नाक मुंह ढककर ही बाहर निकलने और प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने वाले खाद्य पदार्थ लेते रहने की ज़रूरत बनी रहेगी। विराम। किसी भी विषाणु को पूरी तरह समाप्त नहीं किया जा सकता। विराम। कोरोना का विषाणु भी खत्म होने वाला, टीका सिर्फ लोगों में उससे लड़ने की प्रतिरोधक क्षमता विकसित कर सकेगा। इसलिए लोगों से यह अपेक्षा सदा बनी रहेगी कि वे इस विषाणु से बचाव के एहतियाती उपाय इस्तेमाल करते रहें। ब्रिटेन में टीके के आ जाने से निस्संदेह स्वास्थ्य विज्ञानियों का मनोबल बढ़ा है कि वे इस चुनौतीपूर्ण संक्रमण को रोकने की दिशा में कामयाबी के बहुत करीब पहुंच गए हैं। विराम। पैरा। अमेरिका में राष्ट्रपति चुनाव से पहले डोनाल्ड ट्रंप ने जब एच वन बी वीज़ा नियमों में बदलाव करने का प्रस्ताव पेश किया था और बाद में इसे मंजूरी भी दे दी गई थी, तब उसे अमेरिकी मतदाताओं को लुभाने की कोशिश के तौर पर ही देखा गया था। यह अलग बात है कि इस मसले पर उन्हें अंतिम कामयाबी नहीं मिली, क्योंकि वे राष्ट्रपति चुनाव हार चुके हैं, लेकिन विश्व में अमेरिका को जैसा देखा समझा जाता है, उसमें उनके उस फैसले को कोई सकारात्मक कदम नहीं माना गया विराम बल्कि चुनावों के दौरान ही अगस्त में राष्ट्रपति पद के दूसरे उम्मीदवार जो बाइडेन की टीम ने कहा था कि अगर उनकी जीत होती है तो उनका प्रशासन एच वन बी वीज़ा प्रणाली में सुधार करेगा और ग्रीन कार्ड के लिए कंट्री कोटा को हटाने पर भी काम करेगा विराम बाइडेन की कोशिशों को भी तब अमेरिका में अप्रवासी भारतीय समुदाय को अपनी ओर आकर्षित करने की कोशिश करार दिया गया था, लेकिन अब अमेरिका की एक अदालत ने जिस तरह एच वन बी वीज़ा नियमों पर ट्रंप के फैसलों पर रोक लगा दी है, उससे बाइडेन सहित आप्रवासी नागरिकों के पक्ष के सही होने की पुष्टि हुई है विराम गौरतलब है कि कैलिफोर्निया के उत्तरी जिले की अदालत ने मंगलवार को ट्रंप प्रशासन की उस नीति पर रोक लगा दी जिसमें दर्ज नियम विदेशी कर्मचारियों को नियुक्त करने की अमेरिका कंपनियों की क्षमता को बाधित करते थे विराम इसके तहत रोजगार प्रदाता को एच वन बी वीज़ा पर विदेशी कामगारों को अनिवार्य रूप में ज़्यादा मजदूरी देनी पड़ती। इसके अलावा अदालत ने अमेरिकी कंपनियों और रोजगार प्रदाताओं के लिए एच वन बी वीज़ा की अर्हता को कम करने वाली एक अन्य नीति को भी खारिज कर दिया। जाहिर है, अदालत के ताज़ा फैसले के बाद मसले पर प्रभावी नियम अब अमान्य हो गया है और इसे ट्रंप के लिए एक झटके के तौर पर देखा जाएगा। दरअसल ट्रंप की चुनावी नीतियों के तहत किए गए बदलावों के बाद अमेरिका में काम कर रही भारतीय आईटी कंपनियों को स्थानीय लोगों को काम पर रखने के लिए ज़्यादा पैसे खर्च करने पड़ते।
इसका मतलब यह भी हुआ कि अगर प्रवासी भारतीयों या दूसरे देशों के पेशेवरों को रोज़गार मिल रहा था तो इसकी एक बड़ी वजह अपेक्षया सस्ता श्रम भी था। विराम महामारी की वजह से अर्थव्यवस्था ठप होने और भारी पैमाने पर लोगों के रोज़गार से वंचित होने के दौर में अप्रवासियों को दरकिनार करके अमेरिकियों के लिए मौका निकालने का नारा आकर्षक तो था, लेकिन उसे एक आदर्श हल के तौर पर नहीं देखा गया। पैरा सच यह है कि लंबे समय से अमेरिका की लोकतांत्रिक व्यवस्था ने जैसा ढांचा खड़ा किया है, उसमें अप्रवासियों को देश के आर्थिक हित में योगदान देने वाले तबके के तौर पर देखा गया। यही वजह है कि आज अमेरिका में बड़ी तादाद में दूसरे देशों के लोग रहते हैं और उनमें से बहुत सारे एच वन बी वीज़ा नियमों के तहत अलग अलग क्षेत्रों में पेशेवर नौकरी भी करते हैं। यह वीज़ा एक गैर आव्रजक वीज़ा है, जिसके तहत अमेरिका में काम करने वाली कंपनियां सैद्धांतिक या तकनीकी विशेषज्ञता से संबंधित कुछ खास व्यवसायों के लिए दूसरे देशों के लोगों को रोज़गार दे सकती हैं। यों यह मसला केवल रोज़गार देने तक सीमित नहीं है विराम बल्कि आज अर्थव्यवस्था और तकनीकी की दुनिया में अमेरिका अगर एक ताकतवर देश के रूप में खड़ा है तो उसमें अप्रवासियों की भी बड़ी भूमिका है। पूर्ण विराम।